नमस्कार, मैं हूं रजनी प्रसन्ना राहुल कश्यप। आज हम बात करेंगे हसीन दिलरुबा इस फिल्म के बारे में। देखिए, ये फिल्म जो है नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ हो चुका है, कल रिलीज़ हुआ था, मैंने आज सुबह इसे देख कंप्लीट किया है। इसमें लीड रोल्स में तापसी पन्नू, उसके बाद हर्षवर्धन रहाणे और विक्रांत मैसी। इसके साथ ही साथ हमारे सीआईडी के अभिजीत भी है, जिनका नाम आदित्य श्रीवत्सा है। उनका काम भी काफ़ी अच्छा रहा। इस फिल्म में जिन्होंने भी परफॉर्म किया है उनका काम काफ़ी अच्छा रहा, लेकिन कहानी थोड़ी सी अलग तो ज़रूर है, लेकिन आप काफ़ी हद तक इस कहानी को प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि थोड़ी बहुत सरप्राइजिंग ये कहानी आपको ज़रूर लगेगी। विक्रांत मैसी जी का परफॉर्मेंस एकदम ज़बरदस्त है। उनका काम जो है, पहले जितनी भी फिल्में थी उन सभी फिल्मों से अगर हम कंपेयर करें तो ये फिल्म काफ़ी अलग बनी है। उसके बाद तापसी पन्नू, उनका काम भी काफ़ी अच्छा रहा। उसके बाद हर्षवर्धन रहाणे, उनका ज़्यादा कुछ रोल नहीं था, 10 से 15 मिनट का रोल था, लेकिन अपना इम्पैक्ट जो है उन्होंने छोड़ दिया है। उसके बाद ज़्यादातर मुझे इस फिल्म में विक्रांत मैसी, उनका काम ही ज़्यादा पसंद आया। एक सीधे साधे सिंपल सी इंसान अगर अपना आपा खो देता है तो किस तरीके से उसका क्या रिएक्शन होता है, ये हमें इस फिल्म में काफ़ी अच्छी तरीके से दिखाया गया है, दिखाया गया है सॉरी। तो ओवरऑल इसे आप एक बार ज़रूर देख सकते हैं। कहानी थोड़ी बहुत प्रेडिक्टेबल लगेगी, लेकिन आपकी इंटरेस्ट जो है वो काफ़ी हद तक बनी रहेगी। अपने परिवार के साथ इस फिल्म को आप नहीं देख सकते, क्योंकि कॉन्सेप्ट जो है कुछ उसी तरह का है। तो मुझे तो ये फिल्म एक बार देखने लायक ज़रूर लगी। विक्रांत मैसी का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा। सॉन्ग्स यानी कि गाने और बैकग्राउंड स्कोर भी काफ़ी बढ़िया है। ओवरऑल वन टाइम वॉचेबल ज़रूर है। मैं हसीन दिलरुबा इस फिल्म को देता हूँ थ्री आउट ऑफ फाइव। अगर आपने पहले भी ये फिल्म देख रखी है तो आपके एक्सपीरियंस क्या है वो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बताना चाहेंगे तो बता सकते हैं। चलिए मैं चला अगला फिल्म या फिर सीरीज़ देखने। धन्यवाद।